हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC channel में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले IT sector से जुड़ी हुई बहुत ही बड़ी दिग्गज कंपनी जिसका नाम है इन्फोसिस। सो इन्फोसिस से रिलेटेड एक बहुत ही अच्छी खासी न्यूज़ सामने आई है जो कि उसके लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम के लिए उसको एक बहुत ही अच्छा खासा सपोर्ट ज़रूर कर सकती है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं इन्फोसिस का शेयर आज के दिन का परफॉर्मेंस कैसे रहा। सो, अभी भी फिलहाल अगर हम लोग कहते हैं तो सेवन एट्टी के आसपास अभी ये स्टॉक धीमे धीमे करके आ रहा है। आप सभी लोगों को पता है विसल ब्लोअर की कंप्लेंट के बाद ये स्टॉक बहुत ही ज़बरदस्त क्रैक हो चुका था। अप्रॉक्सीमेटली एट फोर्टी सेवन पे ये स्टॉक चल रहा था। उसके बाद ये हम लोगों को ज़बरदस्त करेक्शन देखने को मिला था। अगर इंडिया की बात करें तो ऑडिट कमेटी ने तो क्लीन चिट दे दी है, बट अभी तक सेबी की तरफ से क्लीन चिट मिलना बाकी है। एंड उसी साइड अगर हम लोग बात करें तो सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन जो यू एस की रेगुलेटरी बॉडी है स्टॉक मार्केट से रिलेटेड, वहाँ पे भी कंप्लेंट फाइल फाइल की गई थी। सो वहाँ से भी इन्फोसिस को क्लीन चिट मिलना अभी भी बाकी है। सो ये दोनों चीज़ों को अगर हम लोग देखते हैं तो अभी भी इन्फोसिस में जो आठ सौ का रेसिस्टेंस लेवल है उसको तोड़ने के लिए और भी यहाँ पे दिक्कतें हो सकती है। बीच में एक न्यूज़ भी सामने आई थी कि शायद से सेबी इन्फोसिस का फॉरेंसिक ऑडिट भी ऑडिट भी यहाँ पे क्या कर सकती, करवा सकती है। सो उससे रिलेटेड भी मैंने डिटेल में वीडियो बनाया था कि फॉरेंसिक ऑडिट क्या रहता है। वहाँ पे लीगल जो इनकी टीम रहती है, कोर्ट के जो लॉयर्स रहते हैं वो भी उस टीम में आ, शामिल किए जाएंगे एंड जो उसकी रिपोर्टिंग होती है वो कोर्ट के सामने की जाएगी। सो एक बहुत ही डीप इन्वेस्टिगेशन हो सकता है, बट अभी तक वहाँ पे सेबी ने ऐसा कोई भी ऑर्डर नहीं दिया है। सो इन्फोसिस हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं जो कि फिलहाल चल रहा है सेवन सेवन फाइव पे। अगर पाँच दिन का चार्ट पैटर्न अगर आप देखोगे, एक महीने का चार्ट पैटर्न देखोगे तो आप लोगों को वो कंसोलिडेशन जोन में ही देखने को मिल रहा है। उसी के साथ साथ अगर आप एक साल का चार्ट पैटर्न देखोगे तो वो भी सिमिलर है। पाँच साल का अगर आप देखोगे तो अच्छा खासा देखने को मिलेगा एंड लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न भी आप देख सकते हो जो कि फिलहाल अप ट्रेंड में बना हुआ है। सो, कौन सी अच्छी खासी न्यूज़ आई है तो चलिए दोस्तों इन्फोसिस के उस न्यूज़ के ऊपर आ जाते हैं। एंड जैसे मैंने कहा कि वो न्यूज़ का इंपैक्ट आप लोगों को लॉन्ग टर्म में देखने को मिलेगा, शॉर्ट टर्म में नहीं। एंड अगर शॉर्ट टर्म में देखने को मिल भी जाता है तो वो बहुत ही टेम्पररी स्केल के लिए रहेगा, ना कि लॉन्ग टर्म के लिए। तो चलिए दोस्तों इन्फोसिस से रिलेटेड कौन सी अच्छी न्यूज़ आई है वो अभी हम लोग यहाँ पे देखते हैं। आप सभी लोगों को पता है लाइव मिंट ये ई पेपर है, तो इन्हीं के वेबसाइट के ऊपर फिलहाल हम हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं। सो हेडलाइन के साथ ही हम लोग यहाँ पे शुरुआत करेंगे, जहाँ पे आप देखोगे Infosys to buy the U S firm Simplus for the dollar two fifty million to accelerate the cloud capabilities. So बहुत ही अच्छी खासी न्यूज़ है दोस्तों, जो कि यू एस की ये जो फर्म है सिम्पलस, ये आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ बहुत ही बड़ी फर्म है। एंड इससे अगर हम लोग बात करें तो इन्फोसिस को एक बहुत ही बड़ा प्लेटफॉर्म मिलने वाला है ओवर the global. सो मैं आप लोगों को वो भी चीज़ आगे पढ़ के बताने वाला हूँ कि इससे इन्फोसिस को क्या क्या फायदे होने वाले। ये जो फर्म है सिम्पलस, ये और कहाँ कहाँ इनके ऑफिसेस है, ये क्या क्या चीज़ें करती है, जिससे आप लोगों को अंदाज़ा आ जाएगा कि ये कंपनी कितना अच्छा काम करती है। उसी के साथ साथ अगर आप देखोगे कंपनी के खरीदने के लिए डॉलर टू फिफ्टी मिलियन तक यहाँ पे कंपनी इन्फोसिस उसको पे करने वाली है, जो कि हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। एंड उसका रीज़न भी उन्होंने कहा है कि accelerate cloud capabilities. So cloud मतलब आप सभी लोगों को पता है कि जीमेल ये भी एक क्लाउड ही है, जिस जहाँ पे सारा डेटा वहाँ पे सेव होता है, हम लोग ऐसे भी बोल सकते हैं। ज़्यादा मैं डिटेल में नहीं जा सकता क्योंकि मुझे टेक्नोलॉजी से रिलेटेड इतना नॉलेज नहीं है, बट जितना क्लाउड से रिलेटेड मैं जानता हूँ उतना मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, जो कि एक हम लोगों को क्या कह सकते हैं कि जो डेटा वहाँ पे सेव होता है उसको हम लोग ऐसे क्लाउड बोल सकते हैं। तो चलिए थोड़ा सा हम लोग आगे आ जाते हैं। सो उसी से रिलेटेड जो कैपेबिलिटीज़ है वो बढ़ाने के लिए ये फर्म उनको हेल्प करने वाली है। सो, दोस्तों सबसे पहले हम लोग यहाँ पे हाईलाइट्स पढ़ लेते हैं। हाईलाइट्स मतलब दो पॉइंट्स यहाँ पे बताए दिए, जैसे कि एक्विजिशन की अगर हम लोग बात करें तो एक्विजिशन कंप्लीट होने वाला है फोर्थ क्वार्टर में, मतलब फिस्कल ट्वेंटी ट्वेंटी में। ये बात ज़रूर आप लोगों को पता होनी चाहिए जो कि यहाँ पे बताइए। एंड उसी के साथ साथ अगर हम लोग सिम्प्लस इस फर्म की अगर हम लोग बात करें, इसके रिलेटेड यहाँ पे बताए जैसे कि लीडिंग प्रोवाइडर है and advisor in cloud consulting, implementation and training services for a Salesforce. So definitely हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये लीडिंग है, इस इनके जो अलग अलग क्राइटेरिया है उन्होंने बताए वहाँ पे अच्छा खासा ये काम करती है। And as per the requirement Infosys ने इस कंपनी को, इस फर्म को डॉलर टू फिफ्टी मिलियन में एक्वायर करने का योजना यहाँ पे बनाई है। तो चलिए अभी हम लोग और थोड़ा यहाँ से डिटेल जानकारी ले लेते हैं कि इसका इन्फोसिस को और फ्यूचर में कैसे फ़ायदा होने वाला है एंड ये सिम्प्लस फर्म है, इनके ऑफिसेस कहाँ कहाँ पे है एंड ये क्या क्या काम करती है। तो सबसे पहले अगर हम लोग इस न्यूज़ की बात करें तो ये लेट मंडे को इन्फॉर्म किया गया था स्टॉक एक्सचेंजर्स को कि यहाँ पे इन्फोसिस एक्वायर करने वाली सिम्प्लस को, which is one of the fastest growing Salesforce platinum partners in the U S as well as Australia. And उसका कॉस्ट आप सभी लोगों को पता है डॉलर टू फिफ्टी मिलियन यहाँ पे बता गया है। जैसे कि अभी मैंने आपको कहा कि ये एक्विजिशन है वो कंप्लीट होने वाला है, क्लोज होने वाला है फोर्थ क्वार्टर से रिलेटेड फिस्कल ट्वेंटी ट्वेंटी। सो उसके लिए बहुत टाइम अभी भी लगने वाला है। उसी के साथ साथ थोड़ा सा हम लोग और आगे जाएंगे, जहाँ पे अगर हम लोग देखते हैं कंपनी के बारे में बताए, जो कि अभी मैंने आपको पढ़ के भी बताया था, जैसे कि ये लीडिंग प्रोवाइडर है, advisor in cloud consulting, implementation, data integration, change management and training services of foreign Salesforce. And अगर हम लोग बात करें एप्लीकेशन की, which is on more than four thousand five hundred project से जुड़ा हुआ है। सो, बहुत ही अच्छी खासी डेटा है हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। एंड ऑब्वियसली इतना बड़ा अमाउंट यहाँ पे इन्फोसिस किसी के एक्विजिशन के लिए पे करने वाला है, मतलब वो ज़रूर अच्छी कंपनी रहेगी। उसी के हिसाब से अगर आप देखोगे डॉलर टू फिफ्टी मिलियन का जो पेमेंट होने वाला था उसका बाइफर्केशन भी उन्होंने यहाँ पे बताया। सबसे पहले कॉस्ट एक्विजिशन बताया dollar two hundred million including the contingent consideration to be paid for the acquisition of an share subject to the closing adjustment. And ये सारी चीज़ें यहाँ पे रेगुलेटरी फाइलिंग में ऑलरेडी बता दिए। ये वापस मैं बताना चाहता हूँ, ये डॉलर टू हंड्रेड मिलियन से रिलेटेड उन्होंने ये बात बताई है। एंड डॉलर फिफ्टी मिलियन जो बचा हुआ है वो किसके हिसाब से यहाँ पे पे करने वाले वो भी हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि नेक्स्ट पैरा में बताया हुआ है।
जहाँ पे अगर आप देखोगे तो एम्प्लॉयज़ इंसेंटिव, रिटेंशन पेमेंट से रिलेटेड यहाँ पे up to dollar fifty million on a meeting certain performance and उसी के साथ साथ कंडीशन की बात की गई है जो कि थ्री इयर्स में हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। सो कुल मिला के डॉलर टू फिफ्टी ये इस तरीके से यहाँ पे इन्फोसिस पे करने वाला है, जिसका बाइफर्केशन भी मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया है। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट सिस्टम में भी आप देख सकते हो यहाँ पे इन्फोसिस ने स्टेटमेंट किया है एंड स्टेटमेंट में उन्होंने बताया कि जो ये सिम्प्लेक्स फर्म है उसके हिसाब से अगर हम लोग जाएंगे तो इन्फोसिस को ग्लोबली यहाँ पे रिकॉग्निशन मिलेगा, जो कि सेल्सफोर्स से रिलेटेड एक्सपर्ट भी है, इंडस्ट्री नॉलेज भी उनका बहुत ही अच्छा है। उसी के तरह से अगर आप लोग देखेंगे retail, health care, financial service, अगर बहुत सारी चीज़ों में देखती है तो ये कंपनी बहुत ही अच्छा खासा काम करती है। एंड इन्फोसिस के लिए एक ही बहुत ही अच्छी खासी बात होने वाली है कि उनको ग्लोबली रिकॉग्निशन और भी बढ़ने वाला है। मतलब कंपनी अभी इन्फोसिस को पूरी वर्ल्ड में भी और भी यहाँ पे क्या करने वाली है, पॉपुलर करने वाली है। अभी दोस्तों आप पूछोगे कि पॉपुलर कैसे, तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ ये एक्विजिशन की वजह से इन्फोसिस को कैसे हेल्प होने वाला है, जो कि आप देख सकते हो उनका जो जियोग्राफिकल बेस है वो एक्सपांड भी यहाँ पे होने वाला है, क्योंकि जो सिम्प्लेक्स जो फर्म है उसका जो प्रेजेंस है, उनके जो ऑफिसेस है वो across the North America, Sydney, Melbourne, London and अलग अलग हम लोगों को जो बड़े एरिया है वहाँ पे भी देखने को मिलता है। सो डेफिनेटली उसका जो रिकॉग्निशन है अभी इन्फोसिस को भी क्या करने वाले, हेल्प होने को होने वाला है। सो, उसी के साथ साथ इन्फोसिस ने और भी कुछ चीज़ें कही है, जैसे कि उन्होंने बताया कि और इससे क्या उनके फ़ायदा होने वाला है, जैसे कि उनकी पोजीशन भी और यहाँ पे स्ट्रेंथ होने वाली है, बढ़ने वाली है। डिजिटल की अगर हम लोग बात करें सो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की जो कैपेबिलिटीज़ है वहाँ पे भी हम लोगों को ग्रोथ देखने को मिलने वाली है। सो ओवरऑल अगर हम लोग परफॉर्मेंस देखें जो इन्फोसिस का ऑलरेडी अच्छा है वो और भी यहाँ पे अच्छा बढ़ने वाला है एंड ग्लोबली भी उनको और भी कैसा परफॉर्मेंस बढ़ते हुए देखने के लिए वो रिकॉग्निशन चाहिए था, वो इस फर्म के द्वारा जहाँ पे इनके ऑफिसेस हैं उनको थ्रू इनको मिलने वाला है। सो ओवरऑल ये कहना चाहता हूँ कि बहुत ही अच्छा खासा यहाँ पे इन्फोसिस ने जो एक्विजिशन किया है वो उनको ज़रूर फ्यूचर में बहुत ही अच्छा खासा फ़ायदा दिला सकता है। तो चलिए दोस्तों, ये सारी न्यूज़ देखने के बाद अभी हम लोग कुछ इन्फोसिस के जो इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स रहते हैं वो भी यहाँ पे देख लेते हैं। जैसे कि अगर आप देखोगे तो शेयर होल्डिंग पैटर्न यूजुअली आप लोगों को मेजोरिटी ऑफ शेयर्स यहाँ पे हमेशा प्रमोटर्स देखने को मिलते हैं, बट आप यहाँ पे देख सकते हो फॉरेन निवेशक एफ I S इनका ये फेवरेट शेयर है, हम लोग ऐसा बोल सकते हैं, क्योंकि मेजोरिटी ऑफ शेयर्स उन्हीं के पास है। मतलब एक हज़ार से भी ज़्यादा एफ I S Infosys में होल्ड करते। परसेंटेज वाइज बात करें तो thirty one point seven six percent F I S Infosys में होल्ड करते हैं। म्यूचुअल फंड की अगर बात करें तो थर्टीन परसेंट से ज़्यादा म्यूचुअल फंड भी इस कंपनी में होल्ड करती है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग और भी आगे जाएंगे तो हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डिंग की बात करें तो लगभग सत्रह से साढ़े सत्रह परसेंट यहाँ पे डच बैंक भी हम लोगों को इस कंपनी के इसमें होल्ड करते हुए देखने को मिल सकती है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। एंड इंडिविजुअल इन्वेस्टर की भी बात करें तो लगभग नाइन पॉइंट नाइन मतलब दस परसेंट तक इस कंपनी में होल्ड करते हुए देखने को मिल रहे हैं।
थोड़ा सा और आगे जाएंगे तो आप देख सकते हो जो परसेंटेज ऑफ ना होल्डिंग थी जो प्रमोटर की थी वहाँ पे हम लोग को नॉर्मली यहाँ पे देखने को मिल रही, कोई भी चेंज है नहीं। फॉरेन निवेशक ने अपने हिस्सेदारी one point seven five percent थोड़ी सी कम कर दी है, बट स्टिल वो अभी भी thirty one point seven six percent की हिस्सेदारी होल्ड करके अभी भी मैक्सिमम शेयर होल्डर्स बने हुए हैं। म्यूचुअल फंड की बात करें तो हिस्सेदारी zero point four four percent से बढ़ा दी है। Insurance company zero point seven two percent से उन्होंने हिस्सेदारी बढ़ा दी है। अदर डी एस ने भी zero point zero three percent से हिस्सेदारी बढ़ाई है एंड नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने भी zero point five six percent से इन्फोसिस में अपनी हिस्सेदारी क्वार्टर टू से लेकर क्वार्टर थ्री में बढ़ा दी है। सो ओवरऑल हम लोग कह सकते हैं बहुत ही डिसेंट परसेंटेज ऑफ होल्डिंग है जो कि हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं एन एस ई के ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहाँ पे आज के दिन का परफॉर्मेंस आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ। इलेवेंथ फेब आज के दिन की तारीख है एंड सिक्सटी फोर परसेंट से ज़्यादा डिलीवरीज यहाँ पे इन्फोसिस में हम लोगों को होती हुई देखने को मिल रही है। ये परसेंटेज हमेशा हम लोगों को बहुत ही अच्छा डिसेंट, मतलब फोर्टी परसेंट से नीचे ये बहुत ही रेयर हम लोगों को कभी कभार एक बार कभी देखने को मिल सकता है इन्फोसिस में, वरना ये हमेशा परसेंटेज ज़्यादा ही देखने को मिलता है, जिससे हम लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कंपनी कितनी अच्छी फंडामेंटली स्ट्रांग है। अगर हम लोग दिसंबर क्वार्टर की बात करें तो आप कंपेयर करके देख सकते हैं इनके रिजल्ट भी बहुत ही शानदार थे, आउटस्टैंडिंग रिजल्ट थे एंड लॉन्ग टर्म के हिसाब से मुझे ऐसा नहीं लगता कि इनके रिजल्ट में कोई भी कमी यहाँ पे नजर आई थी। शेयर होल्डिंग पैटर्न से रिलेटेड हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं जो कि बहुत ही डिसेंट है। अगर हम लोग इन्फोसिस के बैलेंस शीट के ऊपर आ जाते हैं तो आप लोगों को पता है कि इनके रिजर्व्स कुछ ज़्यादा ही बड़े रिजर्व्स है कंपनी के। मतलब अगर हम लोग रिजर्व्स की बात करें तो सिक्सटी थाउजेंड करोड़ से ज़्यादा के रिजर्व्स कंपनी के पास बने हुए हैं। उसी के साथ साथ अगर हम लोग डेप्ट की बात करते हैं तो आप सभी लोगों को पता है ये एक डेप्ट फ्री कंपनी है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है, जो कि इनके शेयर होल्डर्स के लिए एक बहुत ही राहत वाली बात होती है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग और आगे जाते हैं कि कैश एंड कैश बैलेंस भी आप देख सकते हो बहुत ही ज़बरदस्त है, फिफ्टीन थाउजेंड करोड़ तक का कैश, उससे भी ज़्यादा का कैश कंपनी के पास है, जो कि एक जताती है कि फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है। उसी के साथ साथ अगर आप जाओगे कि बोनस हिस्ट्री देखने के लिए इन्फोसिस से रिलेटेड, तो लगभग इस कंपनी ने आठ बार अपने शेयर होल्डर्स को बोनस दिया है। आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हो दोस्तों। एंड बोनस से कैसे फ़ायदा होता है आप सभी लोगों को पता है। बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है एंड इसीलिए ये एन एस ई के टॉप टेन कंपनी में भी आती है as per the market capitalisation. तो ये सारी चीज़ें अभी दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे देख ली, जो कि कह सकते हैं हम लोग इन्फोसिस के लिए बहुत ही अच्छी खासी न्यूज़ थी लॉन्ग टर्म के हिसाब से। इससे पहले भी बहुत बड़े बड़े कंपनी के साथ इन्फोसिस ऑलरेडी डील कर चुकी है। सऊदी अरेमको की होली ओन सब्सिडरी कंपनी के साथ भी इन्फोसिस की पार्टनरशिप हो चुकी है, जहाँ पे उनको इन्वाइट किया गया था। उसी के साथ साथ ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट से रिलेटेड भी ऑलरेडी इन्होंने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स किए हुए हैं। एंड अभी भी अगर आप देखोगे तो इस फर्म में एक्विजिशन करना ये एक बहुत ही अच्छी खासी बात है, जो कि इन्फोसिस को और भी नेक्स्ट लेवल स्टेज पे लेके जा सकती है। सो, दोस्तों यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं ऑप्शन चेन के ऊपर, जहाँ पे हम लोग देखेंगे कि इन्फोसिस का फिलहाल का सपोर्ट लेवल क्या है। हालांकि आप सभी लोगों को पता है लॉन्ग टर्म के हिसाब से सपोर्ट लेवल इतना मायने नहीं रखता, क्योंकि वो हमेशा कभी ना कभी टूट ही जाता है, या फिर रेसिस्टेंस लेवल भी इतना कोई मायने नहीं रखता। बट स्टिल हम लोग कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा अच्छा ओ आई तो अभी फिलहाल सेवन सेवेंटी पे ही देखने को मिल रहा है, जो कि अभी इसका बहुत ही क्लोज सपोर्ट लेवल है। उसी के हिसाब से अगर आप थोड़ा आगे जाना चाहते हो दूर का सपोर्ट लेवल, तो सेवन फिफ्टी का फिलहाल यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो आप सभी लोगों को पता है इसकी कोई गारंटी नहीं होती और ये ऑप्शन चेन है, हमेशा डेली बेसिस के ऊपर ये चेंज होता रहता है, तो ये भी आप लोगों ने यहाँ पे फोकस ज़रूर करना चाहिए। रेसिस्टेंट लेवल की भी बात कर लेते हैं तो सबसे बड़ा ओ आई अगर हम लोग देखते हैं तो एट हंड्रेड का लेवल ये तोड़ते वक्त इन्फोसिस को बहुत ही तकलीफ होने वाली है, हम लोग यहाँ पे ऐसे बोल सकते हैं। सो, दोस्तों ओवरऑल वीडियो को क्लोज करने से पहले यही कहना चाहूँगा, मैं इस शेयर मतलब इस शेयर को तो होल्ड करता हूँ, अभी भी मैं इस कंपनी को क्या करने वाला हूँ, होल्ड ही रखने वाला हूँ। एंड फिलहाल जो इनके ऊपर जो अलग अलग आरोप लगाए थे उससे भी इन लोगों को क्लीन चिट मिलना, कंप्लीट क्लीन चिट मिलना अभी भी बाकी है, सेबी के द्वारा भी एंड एस ई सी के द्वारा भी। सो आप लोगों ने उसके ऊपर भी फोकस रखना चाहिए। तो वीडियो को क्लोज करने से पहले भी यही कहना चाहूँगा कि दोस्तों एक वीडियो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे बना दिया था, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। नोटिफिकेशन का प्रॉब्लम अभी तक सॉल्व नहीं हुआ है, तो इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रहा हूँ, ज़रूर देख लेना कि मीडिया के ऐसे कौन से नाइन शेयर होते हैं जो हमेशा आप लोगों को बड़ा चढ़ा के बता देते। सो मुझे तो ऐसा लगता है कि आप लोगों ने उन शेयर से दूरी बरतनी होगी। सो उसका ही लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रहा हूँ, ज़रूर जाके वो वीडियो देख लेना। सो फिलहाल वीडियो को यहीं पर रोकना चाहता हूँ। सो I hope, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting in our next video. तब तक के लिए बाय बाय।